सब्सक्राइब कीजिए टेकेवर चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें इंस्टेंट वीडियो नोडिफेकेशन के लिए ए गाइज इस आईश और यह वाचिंग टेकेवर तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं माइक्रोफोन के बारे में तो यहां पर में पर दो माइक्रोफोन यह चोटा मिनी कंदेंसर माइक्रोफोन और यह बोया का माइक बोया बीवा एम वन जो की आप बहुत सुने है बहुत स्यादा कॉमन एं यूट्यूबर के बीच में लेकिन आज हम लोग फोकस करेंगे निई यूट्यूबर से बिगने बीटेव वश्कर तो आप जानते हैं कि आपका स्मार्टफोन इतना पावफूल है कि हो एक्ट्रूर में रिकॉर्ड करेंगे वीडियो तो इक दम इंगे अगर सेचीड भी आपे बहुन और आपके निया प्रनिक नियु पोया माइक जरूर्त है वो ही लेते हैं बोया माइक का प्राइस है 1500 रुबीज अधिया पर जो मैं माइक आपको दिखाने वाला हूँ रिमिन का मिनी कंडेंसर माइकर फोन ये वीडियो बिल्कुल स्पॉंसर नहीं है ये मेरा खुद का अपीनियन ने खुद का रिव्यू है और मैंने इस माइक को पा पाफूल 500-600 रुपए के बीच में प्राइस इसका वैरी करता रहता है एंड आमसान में आपको ये काफी अरां से मिल जाएगा एंड यहां पर यह माइक यह पूरा मेटल से बनावा है यह जो वायर मैश है यह भी मेटल से बनाया गया है यहां पर पूरा अलुमिनियम बॉ का वायर और यहां पर आपको एंड में आपको मिल रहा है 3.5 ओडियो जैक जिसका वाला फॉर्मेट है अगर आपको जानना है यह क्या होता है तो ऊपर एक और वीडियो में लिंक कर दूंगा उससे आपको समाझ जा जाएगर टिया रस में क्या डिफरेंस है और यहां पर इस जैक के साथ आपको मिल रहा है एक और फीमेल जैक जहां पर आप हेटफोन इंपूट करके आउडियो मोनेटरिंग भी कर सकते हैं तो मेरे पास जो स्मार्टफोन है वह है रेडमी 4 और यहां पर हम लोग रिकॉर्ड करेंगे रेडमी 4 से इस माइक से बोया माइक से भी और यह मिनी कंदेंसर माइक्रोफोन से भी तो आउड़ इंडोस दोनों हम लोग टेस्ट करेंगे और नॉइस कैंसलेशन टेस्ट करेंगे और इन दोनों का ओडियो क्वालिटी भी टेस्ट करेंगे इस अब हम लोग स्विच कर चुके हैं स्मार्टफोन में यहां पर दिस्ट रहते हैं क्वालिटी अच्छा आप अच्छा है अब आपको एक आइडिया मिल गया होगा इस माइक का अच्छा अब शुच करते हैं छोटे मिनी कंदेंसर माइकर फॉन में और देखते हैं कि अब आपको आइडिया मिल गया होगा कि यह माइक का अच्छा है मैं जानता हूं एडट करने से पहले भी मैं जानता हूं कि यह माइक का अच्छा होना वाला है तो आप चलते हैं इंडोर इस माइक का भी टेश करेंगे और बोया माइक का भी टेश करेंगे बोलो तो अब में शांत रहता है कुछ सेगेंड के लिए फिर देखते हैं इसका नौइस केंसलेशिन कैसा है तो यह था इंडोर कंडिक्शन टेस्ट गोया माइक का एंड इस छोटे से रिमिन माइक का अभी हमने आउटओर और इंडोर दोनों टेस्ट का लिए आपको मुझे नीचे कमेंट्स में पताना कि आपको कौन सा माइक ज्यादा बेटर लगा आपको इस वीडियो से थोड़ा हेल्प मिलेगा माइक और कुछ लाइक दिमाग में यह बैठा रहता है कि यह माइक ही अच्छा है यही लेना है बट और भी बहुत सारे माइक से जिनको आप ट्राय करना चाहते है लेकिन प्राय में भी नहीं कर पाते होंगे फॉर सम रिज आपको पसंद आप लिए लाइक कर दीजिए लाइक दीजिए विडियो को शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बैल आकिन दबादीजिए एंड बी अपार्ट आप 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 दिस टीन टेक एवर थैंक यू फो वाचिंग एंड टेक एवर फोरेवर आप